गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर मुनीष बेनीवाल एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करती हूं हमारे यूट्यूब चैनल InstaGrade में। आशा करती हूं आप सभी हमारे वीडियोस को लगातार देख रहे हैं। Current affair daily dose series में आज हम डिस्कस करेंगे 15 सितंबर 2020 के टॉपिक्स को। पर उससे पहले जो नए व्यूवर्स हैं उन सभी को मैं याद दिलाना चाहूँगी, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर करें। दोस्तों, current affair today का हमारा आज का पहला क्वेश्चन है, हिंदी दिवस किस दिन मनाया जाता है? और इसका सही आंसर है 14 सितंबर, 14 सितंबर को। हर साल 14 सितंबर को देश भर में भारत की आधिकारिक भाषा के रूप में हिंदी का प्रचार और प्रसार करने के लिए हिंदी दिवस मनाया जाता है। भारतीय संविधान के आर्टिकल नंबर 343 के तहत हिंदी को राज्य भाषा का दर्जा दिया गया है और फर्स्ट जो हिंदी दिवस था उसे 14 सितंबर 1953 में सेलिब्रेट किया गया था। और इंडिया में 12 शेड्यूल्ड लैंग्वेजेस हैं जो बोली जाती हैं, लेकिन यूनियन गवर्नमेंट ने ऑफिशियली दो लैंग्वेजेस को अप्रूवल दिया हुआ है, जिसमें पहली एक है हिंदी और दूसरी इंग्लिश। कौन-कौन सी दो लैंग्वेजेस हैं जिनको भारत सरकार ने आधिकारिक तौर पर उपयोग करने की अनुमति दे रखी है, वो है हिंदी और इंग्लिश। हिंदी जो है दुनिया की सब चौथी फोर्थ मोस्ट स्पोकन लैंग्वेज है, चौथी सबसे अधिक बोलने वाली भाषा है। हिंदी दिवस फोर्टीन्थ ऑफ सितंबर को सेलिब्रेट किया जाता है क्योंकि इस दिन भारत के संविधान सभा ने देवनागरिक लिपि, देवनागरिक स्क्रिप्ट में लिखी गई हिंदी को भारत, रिपब्लिक ऑफ इंडिया, भारत गणराज्य की आधिकारिक भाषा के रूप में अपनाया था। Current affair daily dose series का हमारा अगला क्वेश्चन है, हाल ही में F one Tuscan grand prix 2020 किसने जीती है? और इसका सही आंसर है लुइस हैमिल्टन। लुइस हैमिल्टन ने इटली के मुगेलो सर्किट में आयोजित formula one Tuscan grand prix 2020 को जीत लिया है और इसी के साथ ये इस सीज़न की उनकी छठी जीत और उनके करियर की नाइनटीन्थ नब्बेवीं जीत है। और इस रेस में वे-, वेलेट्री बोटास दूसरे स्थान पर रहे और अलेक्जेंडर एल्बॉन जो है वो तीसरे स्थान पर रहे।
दोस्तों, हमारा आज का अगला क्वेश्चन है, हाल ही में advertising standards council of India के नए चेयरमैन कौन बने हैं? और इसका सही आंसर है सुभाष कामत। सुभाष कामत को advertising standards council of India यानी भारतीय विज्ञापन मानक परिषद के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स का चेयरमैन नियुक्त किया गया है। और कामत जो हैं वो इससे पहले सर्विंग थे as a vice chairman of advertising standards council of India. और सुभाष कामत जो हैं ये रिप्लेस करेंगे रोहित गुप्ता को। और इसी के साथ में हम यहाँ बात कर रहे हैं advertising standard council of India, तो उसी से रिलेटेड हमारे पास कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। हमारा पहला है advertising standard council of India की स्थापना कब हुई, यानी भारतीय विज्ञापन मानक परिषद की स्थापना कब हुई थी? और इसका आंसर है 1985 में। अगला क्वेश्चन है, भारतीय विज्ञापन मानक परिषद का मुख्यालय कहाँ है, यानी हेडक्वार्टर कहाँ है? और इसका आंसर है मुंबई, महाराष्ट्र में। दोस्तों, current affair daily dose series का हमारा अगला क्वेश्चन है, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने गृह प्रवेश इवेंट को संबोधित किया, इस इवेंट का संबंध किस राज्य से है? और इसका सही आंसर है मध्य प्रदेश। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से मध्य प्रदेश में गृह प्रवेश कार्यक्रम को संबोधित किया। इस कार्यक्रम में एक लाख पचहत्तर हज़ार फैमिलीज़ को प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के तहत पक्के घर सौंपे गए। और अभी हम बात करते हैं प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास ग्रामीण योजना क्या है। प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण जो है इसे पहले इंदिरा आवास योजना के नाम से जाना जाता था। भारत सरकार द्वारा ग्रामीण आवास के लिए चलाई जा रही यह एक योजना है। यह सामाजिक कल्याण कार्यक्रम, इस सामाजिक कल्याण कार्यक्रम के तहत ईयर 2022 यानी वर्ष 2022 तक सभी को पक्के घर देने का अनाउंसमेंट की गई थी। और जो मेन एम है प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण स्कीम का, वो है सभी को पक्के घर प्रदान करना। और एट प्रेजेंट जो साइज़ था प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना के तहत वो पहले 20 वर्ग मीटर का था, जिसे अभी बढ़ाकर 25 स्क्वायर मीटर कर दिया गया है। इसी के साथ में अभी हम यहाँ बात कर रहे हैं मध्य प्रदेश की, तो यहाँ मध्य प्रदेश से रिलेटेड हमारे पास कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री यानी चीफ मिनिस्टर कौन है? और इसका आंसर है शिवराज सिंह चौहान। हमारा अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के राज्यपाल यानी गवर्नर कौन है? और इसका आंसर है आनंदीबेन पटेल। दोस्तों, Current Affair Today का हमारा अगला क्वेश्चन है, हाल ही में US open tennis women tournament किसने जीता है? और इसका सही आंसर है नियोमी ओसाका। जापान की नियोमी ओसाका ने 2020 यूएस ओपन टेनिस टूर्नामेंट को टेनिस टूर्नामेंट में बेलारूस की विक्टोरिया अजरेंका को हराकर वुमेन सिंगल का खिताब जीत लिया है। और इसी के साथ वर्ल्ड की फोर्थ नंबर की ओशंका ओसाका का यह तीसरा ग्रैंड स्लम टाइटल अवार्ड है। इससे पहले 2018 में उन्होंने यूएस ओपन में और 2019 में ऑस्ट्रेलियन ओपन में ये खिताब जीता था। अब वह तीन ग्रैंड स्लम सिंगल टाइटल जीतने वाली पहली एशियाई खिलाड़ी बन गई हैं और इसी के साथ में अब वो ओसाका जो है वो विश्व रैंकिंग में थर्ड नंबर पर पहुंच गई हैं। Current affair daily dose series का हमारा अगला क्वेश्चन है, हाल ही में US open men's tennis tournament 2020 किसने जीता है? और इसका सही आंसर है डोमिनिक थियम। ऑस्ट्रेलिया के डोमिनिक थियम ने यूएस ओपन टूर्नामेंट में अलेक्जेंडर ज़ेवरेव को हराकर मेंस सिंगल टाइटल का खिताब जीत लिया है और इसी के साथ यह उनका पहला ग्रैंड स्लम टाइटल है और ऐसा पहली बार हुआ है जब कोई खिलाड़ी फाइनल के दो टेस्ट मैचेस हारकर यूएस ओपन फाइनल का खिताब जीता है। दोस्तों, Current Affair Today का हमारा आज का अगला क्वेश्चन है, थर्टीन्थ एरो इंडिया 21 का आयोजन किस शहर में होगा? और इसका सही आंसर है बेंगलुरु। एरो इंडिया 21 का थर्टीन्थ एडिशन 3 से 7 फरवरी 2021 तक बेंगलुरु कर्नाटका के वायुसेना स्टेशन एयरफोर्स स्टेशन येलंका में आयोजित किया जाएगा। और इस एरो इंडिया 2021 के लिए रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने एक वेबसाइट को लॉन्च किया है और ये वेबसाइट है aero India dot G O V dot in.
एरो इंडिया एशिया का सबसे बड़ा एयर शो है और ये बाइनली ऑर्गेनाइज किया जाता है सिंस 1996 से और इस शो को कम्प्लीटली एक्सेस किया जा जा पाएगा through aero India dot G O V dot in website के थ्रू। दोस्तों, हमारा आज का अगला क्वेश्चन है, वर्ल्ड फर्स्ट एड डे 2020 किस दिन मनाया जा गया है? और इसका सही आंसर है 12 सितंबर को। वर्ल्ड फर्स्ट एड डे हर साल सेकेंड सैटरडे ऑफ सितंबर को मनाया जाता है to create awareness about the importance of first aid in preventing injuries and saving life. और 2020 में वर्ल्ड फर्स्ट एड डे जो है वो 12 सितंबर को सेलिब्रेट किया गया है। और वर्ल्ड फर्स्ट एड डे को सेलिब्रेट करने की शुरुआत जो है वो International Federation of Red Cross and Red Crescent Societies के द्वारा की गई थी 2000 साल 2000 में, to educate people in the world regarding the benefits of first aid, need of first aid and right way to do first aid. यानी uh, 2000 से वर्ल्ड ये फर्स्ट एड डे के थ्रू लोगों को एजुकेट किया जाता है कि फर्स्ट एड जो है वो किस तरह से उपयोगी है और इसकी हमें क्या ज़रूरत है और इसे राइट वे यानी इसका सही तरीका क्या है फर्स्ट एड अप्लाई करने का। मेरी वीडियो को ध्यान से सुनने के लिए धन्यवाद दोस्तों। आशा करती हूँ कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से मेरा वीडियो काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। अगर आप मुझे कोई सुझाव देना चाहते हैं तो उसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। कल फिर मिलते हैं करंट अफेयर डेली डोज की एक नई सीरीज़ के साथ। Thank you.